कालितीर लिफ्ट परियोजना पर छह करोड़ रुपए खर्च होंगे। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने बुधवार को धौलपुर जिले की जनता को कई सौगातें दी। उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए कालितीर लिफ्ट परियोजना की आधारशिला रखी और सिलावट एनीकट परियोजना का लोकार्पण किया। अब ये कालितीर लिफ्ट परियोजना कहाँ है उसके बारे में देखते हैं। धौलपुर की सरमथुरा तहसील में कालितीर लिफ्ट परियोजना पर छह करोड़ रुपए खर्च होने वाले हैं, जिससे चंबल नदी में बारिश के दौरान अत्यधिक जल को लगभग 180 मीटर लिफ्ट कर पार्वती बांध और रामसागर बांध को पूरी क्षमता तक भरा जाएगा। इन बांधों के भरने से जिले की जीवनदायिनी नदियां जैसे कि बामनी है, पार्वती और उंटगन नदियों में हमेशा जल उपलब्ध रहेगा। कमांड क्षेत्र में सिंचाई की सुविधा सुनिश्चित हो सकेगी। बसेड़ी क्षेत्र के तीन, बाड़ी के चार, धौलपुर के एक, राजाखेड़ा के दस एनीकट में जल भरा हो सकेगा। धौलपुर के तीन शहरी क्षेत्रों और 433 गांवों के लिए आवश्यक पेयजल भी उपलब्ध होगा। भूजल स्तर बढ़ने से सिंचाई तथा पीने का पानी सुलभ होगा। जन स्वास्थ्य एवं अभियांत्रिकी जलदाय विभाग ने 820 करोड़ रुपए लागत के कार्य कर रहा है। मिशन के तहत केंद्र सरकार 45 प्रतिशत और राज्य सरकार 55 प्रतिशत खर्च वहन कर रही है। आम उपभोक्ताओं द्वारा देय परियोजना लागत की 10 प्रतिशत राशि भी राज्य सरकार वहन कर आम जन को राहत प्रदान कर रही है। सिलावट एनीकट धौलपुर जिले के सिलावट गांव में उंटगन नदी पर 100 मीटर लंबा और 2 मीटर ऊंचा एनीकट बनाया गया है। इसमें 0.54 मिलियन क्यूबिक मीटर जल भराव होता है। राजाखेड़ा क्षेत्र में यह एनीकट बनने से सिलावट, जवाहर का पूरा, काटरपुरा और कश्यापुरा गांवों की 12,000 जनसंख्या को लाभ मिलेगा। एनीकट के आसपास के कुओं और नलकूपों में जल स्तर बढ़ेगा, जिससे धौलपुर की जो स्थिति है जल के विषय में उसमें बहुत ही अच्छा सुधार होने वाला है। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तथा आप करंट अफेयर से निरंतर जुड़ा रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। धन्यवाद।